So hey guys, first of all welcome to my channel Jharkhand lab. तो गाइस मैक्सिमम बच्चे पूछ रहे हैं कि आप लोग का जो एग्जाम हो एग्जाम सेंटर पे होगा या फिर होम सेंटर पे होगा, ठीक है। क्वेश्चन पैटर्न क्या रहेगा, क्वेश्चंस कैसे आएंगे एंड एग्जाम जो फर्स्ट टर्म का है वो तो खैर हो ही रहा है, सेकंड टर्म का कब होगा, रिजल्ट्स कब आएंगे, तो ये सारी चीज़ों के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं यार। फिर कुछ छूट जाए वीडियो में तो प्लीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में बतलाना। एंड एक अनाउंसमेंट भी है कि जिनके पास भी यार मतलब Model Paper का सॉल्यूशन है, आप मुझे नीचे एक Whatsapp Group का लिंक है, ठीक है। देखो फाइव फुल है, सिक्स एंड सेवन अभी लोग इसमें ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो आप उसमें ज्वाइन करके मुझे पर्सनली जो Model Paper का सॉल्यूशन आप सेंड कर सकते हो। और गाइज जो मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैं कराने वाला हूँ, तो आप लोग जो है यार मतलब मेरे को Model Paper का सॉल्यूशन सेंड करना, ठीक है, क्योंकि मैंने बनाया नहीं यार, फिर अभी कुछ ज़्यादा टाइम नहीं है मेरे पास, अगर मैं बनाने लगा तो सारे सब्जेक्ट के बनाने में प्रॉब्लम होगा। तो प्लीज़ यार आप लोग जिनके पास जो भी है सेंड कर देना नीचे, ठीक है। मेल भी कर सकते हो या तो फिर ग्रुप्स के थ्रू पर्सनली मैसेज मुझे कर सकते हो। और कल से या फिर परसों से गाइस आप लोग का इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का सीरीज स्टार्ट हो जाएगा, चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, ठीक है। एंड वीडियो को please SHARE कीजिएगा गाइस, एंड वीडियो अच्छी वीडियो को जरूर LIKE कीजिएगा गाइस, एंड चैनल को SUBSCRIBE करना तो मत ही भूलिएगा। वीडियो का लाइक हम लोग यार सिक्स हंड्रेड रखते हैं, तो प्लीज़ यार पूरा करा देना, ठीक है। मुझे पता है यार आप लोग भाई को निराश नहीं करोगे, आप लोग पूरा करा दोगे, तो प्लीज़ पूरा करा देना। तो गाइस देखो सबसे पहले तो हम लोग बात कर लेते हैं यार आप लोग का एग्जाम पैटर्न के बारे में, ठीक है। तो देखो यार फर्स्ट टाइम आप लोग का ऑब्जेक्टिव होना चाहे आप Class 8th में हो, नाइन्थ में हो, टेंथ मतलब इलेवंथ में हो, किसी भी क्लास में हो, आप लोग का फर्स्ट मतलब देखो आ, जो भी एग्जाम्स होने हैं, ठीक है, एट्थ नाइन्थ और इलेवंथ का, वो टर्म वन जो है आप लोग का यार ऑब्जेक्टिव होगा, यानी कि ओ एम आर शीट पे आपको एग्जाम देना होगा, ठीक है। अगर आपको दिक्कत हो रहा है तो आस पास जो भैया दीदी लोग आपके होंगे ट्वेल्थ वाले या फिर टेंथ वाले, उनसे बात करो कि ओ एम आर शीट कैसे फिल करी जाती है। उसे फिल करना कोई उसको हार्ड नहीं, अगर आपको पढ़ना आता तो आप फिल कर लोगे, ठीक है। केवल सर्कल ब्लू या ब्लैक पेन से करना होता है, ठीक है। और चीज़ें जो थी वो मैंने आप लोग बतला दिया था। आप लोग का देखो फर्स्ट टाइम का जो एग्जाम है सब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव होगा, ऑब्जेक्टिव एक एक नंबर के चालीस क्वेश्चन रहेंगे और ये एट्थ एट्थ वालों का पचास क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। तो वही चीज़ें हैं, आप लोग को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का आंसर देना फर्स्ट टाइम। और सब्जेक्टिव जो है सब्जेक्टिव होगा, ठीक है। यानी सब्जेक्टिव बोले तो कॉपी मिलेगा आप लोग को, जैसे कि बोर्ड एग्जाम्स पहले हुआ करता था ना यार कि मतलब लिखना पड़ता था, उसी तरह से आप लोग को भी सेकंड टर्म लिखना होगा, ठीक है। आंसर बुक आप लोग को मिलेगा, वहाँ पे आपको लिखना होगा अपना आंसर्स, ठीक है। मतलब कॉपी मिलेगा, कॉपी में आपको आंसर अपना लिखना होगा, क्वेश्चन अलग मिलेंगे, आंसर्स अलग मिले, मतलब आंसर शीट आप लोग का अलग मिलेगा, तो फिर आप वहाँ पे आंसर अपना दोगे, ठीक है। जैसे कि मैंने आप लोग बता दिया, first term objective, second term subjective, first term O M R पे, सेकंड टर्म कॉपी पे, ठीक है। अब देखो हम लोग बात कर लेते हैं आप लोग जो एग्जाम है वो सेंटर पे होगा या फिर होम सेंटर पे होगा। तो गाइस देखो आप लोग का जो एग्जाम है वो होम सेंटर पे नहीं होगा, ठीक है। आप लोग एग्जाम सेंटर पे होगा, मतलब आपको अपने स्कूल को छोड़ करके दूसरे स्कूल में जाना होगा एग्जाम देने। अब पूछोगे भैया कहाँ पड़ेगा मेरा सेंटर, तो देखो यार ये चीज़ नहीं मैं बता सकता, लेकिन हाँ आपके जो क्लास टेंथ वाले हैं, अगर आप नाइन्थ में हो तो टेंथ वाले से बात करो और इलेवेंथ में हो तो आप ट्वेल्थ वालों से बात करो कि मतलब आप जिस भी स्कूल से हो आप उस स्कूल के ही बंदे से बात करना। मतलब अगर आप कोई भी स्कूल में हो, ठीक है, कोई कॉलेज में हो, तो आप उसी स्कूल वालों से बात करना। जैसे कि आप 11th में हो तो ट्वेल्थ वाले सेम स्कूल का बात करना, ठीक है। आप नाइन्थ में हो तो टेंथ वालों से उसी स्कूल के बंदे से बात करना और उनसे पूछना कि आप लोग का सेंटर कहाँ पड़ा था, ठीक है। क्योंकि जहाँ पे नाइन्थ टेंथ वालों का सेंटर पड़ा है वहीं पे नाइन्थ वालों का सेंटर पड़ेगा, और जहाँ पे 11th वालों का पड़ा है, सॉरी जहाँ पे ट्वेल्थ वालों का पड़ा है वहाँ 11th वालों का पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, हो सकता है सेंटर को चेंज भी कर दिया जाए, लेकिन नहीं लगता यार कि चेंज करेगा, क्योंकि फिर से उसको सेटअप करने वगैरह वगैरह में बहुत दिक्कत आएंगी। इसलिए वो जहाँ पे जिस स्कूल का जहाँ पे पड़ा था ना उस स्कूल का वहीं पे पड़ेगा, ठीक है। मान लो आप किसी स्कूल में हो, टेंथ वाले बच्चे उसी स्कूल में एग्जाम दिया था, तो आप भी शायद उसी स्कूल में जाकर एग्जाम दोगे। तो सेंटर आप लोग का पड़ने वाला है बाहर, आपके स्कूल में नहीं, ठीक है। आपके स्कूल में हो सकता है अगर पड़ता होगा सेंटर तो दूसरे स्कूल के दूसरे कॉलेज के बच्चे आकर के आपके स्कूल में एग्जाम देंगे, आप नहीं दोगे, ठीक है। एंड रही बात क्वेश्चन पैटर्न का, तो यार ऑब्जेक्टिव मैंने बतला दिया आप लोग का जो मैक्सिमम क्वेश्चन है। आप लोग को अगर क्वेश्चन पैटर्न जाननी है तो यार आप लोग अपना जो भी आप लोग का सब्जेक्ट है, आप साइंस कॉमर्स आर्ट्स या फिर नाइन्थ में हो, तो आप लोग को अपना मॉडल पर सॉल्यूशन करना चाहिए। मॉडल पर सॉल्यूशन से आपको ये पता चलेगा कि आप लोग का एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चन आने वाले हैं और किस तरह के पैटर्न से आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो दो या फिर तीन जो भी जो भी आप लोग का मॉडल पेपर आया हुआ है आप उससे प्रिपरेशन करो, आप लोग को हंड्रेड परसेंट श्योर यार कि आप लोग का एग्जाम काफ़ी अच्छा जाएगा। और मैं ये भी रिकमेंड करूँगा कि मॉडल पेपर का सॉल्यूशन जरूर से कर लीजिएगा। इसलिए बोल रहा हूँ जिनके पास भी मॉडल पर है यार सॉल्यूशन, प्लीज़ आप मुझे सेंड कर देना, लेकिन हम एक श्योर कि आप उसे सही से बनाए हुए हो, क्योंकि मैं चेक नहीं करूँगा कि यार यार आपने क्या गलत कर रखा क्या सही कर रखा है, ठीक है। मैं डायरेक्टली हो सकता है मैं उसको किसी को दे दूँ, तो प्लीज़ मेक श्योर कर लेना कि वो आपका सही होना चाहिए तभी भेजना, ठीक है। एंड भी चीज़ें थी गाइज जो कि शायद मैं अगर कुछ छूट रहा हो तो मुझे आप लोग कमेंट में जरूर से बतलाइएगा, ठीक है। एंड वन मोर थिंग गाइज कि ये भी बच्चे पूछ रहे थे कि जो फर्स्ट टर्म का एग्जाम हो तो मई में हो जा रहा है, लेकिन सेकंड टर्म का एग्जाम कब होगा? तो यार सेकंड टर्म का एग्जाम जो आप लोग का जून के महीने में लिया जाएगा, जून के लास्ट लास्ट तक में आप लोग का सेकंड टर्म का भी एग्जाम हो जाएगा। First term and second term का एग्जाम रिजल्ट को मिला करके आप लोग का रिजल्ट बनेगा, ठीक है। तो फर्स्ट टर्म में भी सेपरेटली पास करना पड़ेगा, सेकेंड टर्म में भी सेपरेटली पास करना पड़ेगा। देखो चालीस का तैंतीस परसेंट निकाल लेना, ठीक है, आपको अप्रॉक्स तेरह या फिर बारह ऐसा कुछ आएगा, मतलब बारह से ऊपर ले आओगे तो आई थिंक पास कर जाओगे, ठीक है। अगर आप लोग इतना ले आते हो, कोई भी क्लास में हो यार आप, ठीक है, नाइन्थ में हो या फिर 11th में होगा, तो आप बारह या तेरह ले आते हो टर्म वन में तो आप पास कर जाओगे। फिर आप लोग को प्रैक्टिकल का एग्जाम होगा, ठीक है, तो उसमें भी आप लोग को पास करना पड़ेगा। मतलब प्रैक्टिकल में तो कोई फेल करता ही नहीं है, सिंपल सी बात। अगर आप एबसेंट कर देते हो तो ही आप फेल वगैरह कर जाओगे, ठीक है, ऐसे नहीं करे जाओगे। तो जैसा भी होगा यार आप लोग देख लेना, आप लोग को मैनेज करना है। लेकिन हाँ, रिटर्न में आप लोग को पास करना अनिवार्य होगा, फर्स्ट टर्म भी सेकंड टर्म में भी, फिर दोनों को मिला करके आप लोग को ट्वेंटी फाइव या ट्वेंटी सिक्स ऐसा आता है, ठीक है, क्योंकि जो परसेंटेज निकलता है उसके अकॉर्डिंग यार टेस्ट में तो शायद देखो टर्म वन टर्म टू को जैसे पहले होता था ट्वेंटी थ्री आप लोग को रिटर्न में लाना होता था, टेन परसेंट उधर से लाना होता था तो थर्टी थ्री में पास कर जाता था। लेकिन इस बार थोड़ा सा चेंजेस हुए हैं, मतलब ट्वेंटी सिक्स के आसपास अगर आप लोग आ जाता है तो आप लोग पास कर जाओगे। आप बोलोगे कि इस आपको किसने बोला, यार देखो सेपरेटली पास करना पड़ेगा, क्योंकि ये कॉमन सी बात है कि आप दो टाइम एग्जाम दोगे तो दोनों में पास करना होगा। फेल करोगे बाबू फेल कर जाओगे। मुझसे ये मत पूछना किसने बोला, आप जा करके जैक ऑफिस में पता करना, अगर मैं गलत रहा तो मुझे आप बता देना, ठीक है। उससे पहले आप मुझे कुछ मत बोलना, क्योंकि ऐसे ही पासिंग क्राइटेरिया बनी है आप लोग के, ठीक है। होप गाइज कि आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी होगी एंड रिजल्ट जो है आप लोग का गाइज जुलाई तक में आ जाएगा, बिकॉज आप लोग को देखो जून तक में एग्ज़ाम ही हो रहा है, तो जुलाई या फिर अगस्त में आप लोग का रिजल्ट आएगा, ठीक है। उसके बाद जो भी चीज़ें हैं मैं बतला दूंगा यार रिजल्ट के रिलेटेड, वैसे कोई खास अपडेट नहीं है मेरे पास, ठीक है, तो इसके बारे में मैं ज़्यादा कुछ नहीं बता सकता अभी आपको। तो जो भी चीज़ें थे गाइज आप लोग का टर्म वन एग्जाम, टर्म टू के एग्जाम क्वेश्चंस एंड हाँ सिलेबस है गाइस, सिलेबस देखो, सिलेबस जो प्रथम संदिग्ध या फिर सेकेंड दूसरा संदिग्ध ऐसा कुछ लिखा हुआ है आपके सिलेबस में, तो आप सिलेबस को खोलोगे तो दो टर्म में आप लोग का सिलेबस है। जो नवंबर दिसंबर का सिलेबस उसको टर्म वन में पढ़ना है आपको, और जो मार्च अप्रैल शायद लिखा हुआ है सेकेंड टर्म में, उसको सेकेंड टर्म में पढ़ना है, ठीक है। दो सेपरेट एक लाइन खींचा हुआ बीच में, तो लेफ्ट साइड में आप लोग देखना जो प्रथम संदिग्ध लिखा हुआ है उसको आप लोग फर्स्ट टर्म टाइम में पढ़ोगे, और जो राइट साइड में लिखा हुआ है सेकेंड संदिग्ध मतलब दूसरा संदिग्ध ऐसा कुछ लिखा हुआ है, ठीक है, उसको सेकंड टर्म के लिए पढ़ना। सेपरेटली आप लोग का बांटा हुआ है सिलेबस, तो उसी अकॉर्डिंग आप लोग पढ़ाई कीजिएगा गाइस, ठीक है। होप यार कि ये इन्फॉर्मेशन आप लोग को अच्छी लगी, इन्फॉर्मेशन अच्छी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पहली बार सब्सक्राइब कर लेना यार। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, कोई हेल्प चाहिए होगी तो बताना भी। तो चलो यार bye bye, take care, thanks for watching guys.